तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं, यदि आपका फ़ोटो या फिर वीडियो डिलीट हो गया है तो ऐसे में उसको आप वापस लाना चाहते हैं तो कौन सा एप्लीकेशन है और किस तरह से यूज़ करना, चलिए आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। सो सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर आ जाना होगा और कुछ इस तरह से आपको एप्लीकेशन मिलेगा डॉक्टर फ़ोन। जी हाँ दोस्तों, इसका पूरा नाम है doctor phone data and photo recovery. तो इसे आपको यहाँ पर डाउनलोड कर लेना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर यह डाउनलोड हो रहा है। अब ऐसे में यह डाउनलोड जैसे ही हो जाता है उसके बाद से इसको किस तरह से यूज़ करना है, और यदि मान लीजिए आप आधी अधूरी वीडियो देखते हैं तो आपको यहाँ पर पैड सर्विस भी लग सकता है, कुछ कुछ यहाँ पर यह पैसे भी मांगने लगते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से अपडेट नोटिफिकेशन, इसको एग्री क्लिक करने के बाद यह एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा फ़ोटो। जी हाँ दोस्तों, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे recovery फ्रॉम डीप स्कैन कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए मिल जाएगा और इस पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको एक्सेस अलाउ कर देना होगा जितने भी फाइल हैं। उसके बाद से जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं recovery मतलब स्टार्ट हो गया, स्कैनिंग कंप्लीट हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। करीब करीब बाईस सौ दो हज़ार फ़ोटो या फिर वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो भी आपका यहाँ पर डिलीट हो गया था। और इस डिवाइस में आप देख सकते हैं करीब करीब अभी पाँच हज़ार दो सौ उन्नीस फ़ोटो यहाँ पर स्कैनिंग में लग चुका है। इसके अलावा यह संख्या और भी बढ़ सकती है, जितना ज़्यादा डाटा आपने यहाँ पर डिलीट किया होगा उन सभी को यहाँ पर यह स्कैन करता है दोस्तों। और वीडियो में आ जाएंगे तो वीडियो में भी काफ़ी ज़्यादा वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसको आपने अपने गैलरी में कभी नहीं देखा होगा वो अभी वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि वह सभी यहाँ पर पुराने होते हैं और डिलीट हो गए होते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको वीडियो, इसके अलावा जो कि आपका फ़ोटो होता है तो फ़ोटो में अभी आप देख सकते हैं यह सभी वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यह कुछ ऐसे वीडियो होते हैं जो कि आपने काफ़ी समय पहले डिलीट कर दिया होता है, तो उसका भी आपको यहाँ पर डिटेल देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा जो कि आपका फ़ोटो होता है, फ़ोटो सेक्शन में जाएंगे तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया है और अभी करीब करीब चौदह हज़ार तीन सौ छत्तीस फ़ोटो टोटल में आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा यहाँ पर recovery हुआ है। तो आप यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं दोस्तों कितना ज़्यादा डाटा ये एप्लीकेशन रिकवर कर सकता है। तो अभी आपके सामने ही काफ़ी ज़्यादा आपको डिटेल देखने के लिए मिल जाता है, तो आप यहाँ पर ध्यानपूर्वक देखते रहिए, सभी फ़ोटो आपको देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पर ये रिकवर करता है, करीब करीब दो तीन साल पहले का डाटा रहता है तो उसको भी आप यहाँ पर स्कैन कर सकते हैं। और कुछ कुछ ऐसा यहाँ पर फ़ोटो होता है जो कि रिसेंटली डिलीट हुआ होता है तो उसको तो आप बिल्कुल ही यहाँ पर स्कैन कर सकते हैं। तो जितना यहाँ पर कैपेसिटी इस एप्लीकेशन की होती है दोस्तों उतना यह स्कैन करता है और आपका जो कि यहाँ पर यह फ़ोटो या फिर वीडियो होता है जो कि डिलीट हो गया होता है उसको आप इस एप्लीकेशन की मदद से बहुत ही आसानी से रिकवर कर सकते हैं, जैसा कि आप अभी देख सकते हैं।
काफ़ी ज़्यादा डाटा आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब ऐसे में यदि मान लीजिए आप इसको रिकवर करना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक करना होगा और इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरह से इंस्ट्रक्शन दिखाया जाएगा और यहाँ पर पैड करने के लिए पैसा भी मांगा जाएगा। तो दोस्तों सिंपली आपको क्या करना होगा, जैसे ही आप फ़ोटो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अभी तो डाटा जैसे ही फ़ोटो पर हम लोग क्लिक करते हैं तो ये ब्लैक स्क्रीन हो जाता है और रिकॉर्ड नहीं हो पाता है। तो ऐसे में आपके जानकारी के लिए बता दें, यह ब्लैक स्क्रीन सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए हो जाता है। तो सिंपली आपको इसको स्क्रीनशॉट ले लेना है या फिर आप इसको शेयर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो आपका यहाँ पर ये फ़ोटो सेव हो जाएगा और आप कुछ इस तरह से recovery कर सकते हैं इस एप्लीकेशन की मदद से। इसके अलावा दोस्तों यदि Video डिलीट हो गया तो Video का भी ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। तो इसका उपयोग बहुत ही आसान है और यदि पैड सर्विस चा, चाहते हैं तो उसके लिए आप इसको परचेज कर सकते हैं या फिर आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका भी हम लोग यहाँ पर एक Video बना देंगे जिसमें सक्सेसफुली जो कि आपका ये फ़ोटो फिर Video होता है फ्री में आपको मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट Video में।